जय हिंद दोस्तों, SSC GD 2024 की नई vacancy आ चुकी है और इसकी vacancy को स्टेट वाइज डिवाइड करके लिस्ट भी जारी कर दिया गया है। अब बहुत सारे बच्चों को में डाउट है कि सौरभ भैया vacancy increase होगी कि नहीं होगी, अगर vacancy increase होगी तो कौन से पोस्ट में vacancy increase होने वाली है और vacancy कब तक increase होगी। तो मेरे दोस्त vacancy तो आपकी कंफर्म increase होने वाली है। मेरे पास एमएचए का ऑफिशियल notification है, एमएचए के मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का ऑफिशियल notification है, जिसमें दोस्तों ये बताया गया कि vacancy कितनी खाली है और कौन से फोर्स में आपकी vacancy बढ़ने वाली है। अब की बार जो SSC GD में vacancy निकाली गई है, तो इसके बारे में ए टू आपको सही जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो आप सोचते तो जरूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। और ये जो भी मैं आपको जानकारी दूंगा सब कुछ ऑफिशियल है, कोई भी दोस्तों नॉन ऑफिशियल जानकारी आपको नहीं दे रहा हूँ। अगर हम लोग बात करें आपकी बार SSC GD vacancy का, टोटल vacancy को ले ले तो छब्बीस हजार एक सौ छियालीस vacancy निकाली गई है ऑल ओवर इंडिया के लिए। Then दोस्तों आप में सबसे ज्यादा गौर करने की बात है सीआरपीएफ में आप vacancy देख लो, टोटल कितनी vacancy निकाली गई है तो तीन हजार प्लस vacancy सीआरपीएफ में निकाली गई। टोटल vacancy की बात करें तो three thousand three hundred thirty seven vacancy रहेगी सीआरपीएफ की, इस notification में दिया गया है। अब ये vacancy आपकी बढ़ेगी, अब vacancy कितनी बढ़ने वाली है और कैसे बढ़ेगी इसी वीडियो में बताऊंगा, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है मेरे दोस्त। अगर चैनल पर नया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब मारो भैया, आपका भाई आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा है यार, कुछ तो सपोर्ट करो, तो, तो सब्सक्राइब मार दो। अब ये देखिए दोस्तों, मैं आपको ऑफिशियल notification दिखा रहा हूं। ये notification government of India ministry of home affairs की तरफ से ऑफिशियली जारी किया गया था, जिसमें यह बताया गया था कि सीआरपीएफ में अब की बार जो टोटल vacancy है कितनी है, तो भैया एक लाख तीस हजार अप्रोक्स vacancy खाली है सीआरपीएफ में, जिसके बारे में ऑफिशियली एमएचए ने नोटिस जारी करके बताया था। ठीक है, ये दोस्तों notification देख सकते हैं, इसका पूरा notification भी अगर मैं आप बोलोगे तो मैं आपको दिखा दूंगा। इसका पूरा दोस्तों notification एमएचए ने खुद जारी किया था और कहा था कि आपकी बात जो आपकी vacancy टोटल जो खाली है वो vacancy दोस्तों आपके अप्रोक्स कितनी खाली है, तो भैया एक लाख तीस हजार अप्रोक्स आपकी vacancy खाली है सीआरपीएफ में। और then दोस्तों ये जो notification आने के बाद एक और notification आया था, वो भी दोस्तों आपके एमएचए का ही notification था। उस notification में एमएचए ने क्या बताया था, उस notification एमएचए ने ये बताया था कि जो अब की बार आपके SSC GD का एग्जाम होगा वो कितने भाषा में होने वाला है, तो भैया वो आपके तीनों रीजनल लैंग्वेज में होगा। ये दोनों notification एक ही साथ रिलीज किया गया था। ठीक है, तो इस notification में जो बताया गया था ये भी दोस्तों आपके एमएचए का तरफ से ही नोटिस जारी किया गया था, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का ही नोटिस था। इसमें भैया तेरह रीजनल लैंग्वेज के बारे में बताया गया था। और ये जो तेरह रीजनल लैंग्वेज के बारे में बताया गया था, अब की बार SSC GD का जब आप फॉर्म भरने जाओगे तो आपने देखा उस notification में लिखा होगा कि तेरह रीजनल लैंग्वेज आपके एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे। मतलब इस notification में जो भी था वो भैया अब की बार SSC GD के फॉर्म में डाला गया। बट जो आपकी एक लाख तीस हजार vacancy सीआरपीएफ में खाली है, इसके बारे में already ministry of home affairs ने बताया हुआ है। अब की बार SSC GD की vacancy में जो कि दोस्तों सीआरपीएफ की vacancy तीन हजार प्लस ही है मेल कैंडिडेट की। तो भैया जब डेढ़ लाख vacancy खाली है तो vacancy जो आपकी तीन हजार निकाली गई है इसमें आपके पूरे चांस है कि नहीं कि vacancy increase होगी। भैया कंफर्म vacancy increase होगी। एक लाख तीस हजार vacancy खाली है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास पूरे एक लाख तीस हजार vacancy पड़ी हुई है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पूरा दोस्तों notification जारी किया था इसको लेके, एज कितना लगेगा, अठारह से तेईस साल का आपका एज लगने वाला है, मैट्रिक पास रहेगा इसके फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, पूरा ये नोटिस जारी किया था।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से। तो ये नोटिस में दोस्तों जो भी है, ये नोटिस कोई फेक नोटिस नहीं है, और ये नोटिस भैया मेरे टेलीग्राम चैनल को मिल जाएगा। तो ऑफिशियली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भैया नोटिस जारी करके बताया था कि एक लाख तीस हजार vacancy खाली है। तो अभी जब SSC GD का vacancy आया है तो उसमें भैया सीआरपीएफ की पोस्टें तो बहुत ज्यादा कम है। अब सीआरपीएफ की पोस्टें तो इतनी है नहीं, अप्रोक्स भैया सीआरपीएफ कितनी पोस्ट है, तीन हजार प्लस। तो vacancy आपकी अब की बार कंफर्म भरने वाली, कौन कौन से पोस्ट में बढ़ेगी वो मैं आपको बता दूं, कितनी बढ़ेगी वो ही बताऊंगा। देखिए सबसे पहली बात, अगर vacancy increase की बात करें तो अब की बार जो आपकी vacancy increase होगी, किसमें आपकी vacancy increase होने वाली है? तो भैया vacancy जो आपकी increase होगी मैं आपको बता दूं, सबसे पहले vacancy आपकी increase होने वाली है सीआरपीएफ में। सीआरपीएफ में एटलीस्ट जो ये तीन हजार vacancy निकाली गई है, हो सकता है पूरे पूरे चांसेस हैं कि ये vacancy तीन हजार से बढ़ के दोस्तों आपके अप्रोक्स नहीं भी तो आठ हजार या दोस्तों नौ हजार हो जाए, आठ से लेकर नौ हजार तक ये vacancy हो सकती है जो आपके तीन हजार प्लस है। बाद बाकी दोस्तों ये कौन कौन से पोस्टों में vacancy बढ़ सकता है इसकी भी जानकारी आपको दे देता हूं, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है, vacancy को लेके। तो भैया जो vacancy बढ़ने के चांसेस हैं बीएसएफ में, ठीक है, सीआरपीएफ में, और दोस्तों आपकी जो vacancy बढ़ेगी वो दोस्तों आपके सीआईएसएफ में vacancy बढ़ सकती है, कि सीआईएसएफ में ऑलरेडी vacancy है तो सीआरपीएफ में, सीआईएसएफ में उतनी vacancy बढ़ने के चांस नहीं है, बट फिर भी ये दोस्तों जो आपकी तीन फोर्स है ना, बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, ये तीन फोर्स में आपकी vacancy और भी increase की जा सकती है, जिसके पूरे पूरे चांसेस निकल के सामने आ रहे हैं। अब जो आपकी छब्बीस हजार प्लस vacancy है, ये vacancy increase होकर कितनी vacancy हो सकती है, ठीक है। अब बच्चों का सबसे ज्यादा डाउट भी ये होगा कि जो आपकी सौरभ भैया vacancy बढ़ेगी वो एटलीस्ट कितनी बढ़ेगी, क्योंकि notification है। तो अब दोस्तों अगर हम लोग vacancy increase की बात करें तो अभी फिलहाल में मेरे ख्याल से जो आपकी vacancy increase होगी, आपकी vacancy अभी है दोस्तों छब्बीस हजार प्लस, ठीक है, छब्बीस हजार प्लस अभी दोस्तों आपकी vacancy है। जो भी दोस्तों SSC GD का आपकी बार आपने दिया होगा, देखा होगा, छब्बीस हजार प्लस vacancy निकाली गई है ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट के लिए। तो अप्रोक्स जो छब्बीस हजार vacancy निकाली गई है, ये vacancy increase होगी कितनी हो जाएगी? देखिए छब्बीस हजार प्लस vacancy है, ये vacancy increase होकर अप्रोक्स, ठीक है, जो आपकी होगी वो दोस्तों आपके पैंतीस हजार या तो दोस्तों पैंतीस हजार हो सकती है vacancy, या, या तो उससे भी vacancy बढ़ सकती है। पैंतीस हजार से लेके ये vacancy आपके चालीस हजार तक हो सकती है। अब की बार SSC GD में आपकी vacancy जो increase होगी पैंतीस हजार से लेके, सॉरी, आपके पैंतीस हजार से लेके चालीस हजार तक अप्रोक्स आपकी vacancy increase हो जाएगी। जो छब्बीस हजार की vacancy है इसके पूरे पूरे चांसेस हैं कि ये vacancy बढ़ के पैंतीस हजार या चालीस हजार हो जाए। अब ये vacancy कब तक increase होगी, इसके लिए भी बहुत ज्यादा बच्चे परेशान होंगे। तो देखिए अब ये जो vacancy increase होने की बात है, अगली बार जो vacancy को increase किया गया था, फॉर्म अप्लाई के टाइम में कुछ vacancy increase की गई थी और बाद में, ठीक है, जब आप एग्जाम देने जा रहे थे या एग्जाम दे के आ गए थे उस टाइम पे फिर से vacancy को increase किया गया। मतलब अगली बार दो दो बार या तीन तीन बार vacancy को increase किया गया और vacancy बढ़ते बढ़ते पचास हजार प्लस हो गई। तो अब की बार भी ये जो vacancy है छब्बीस हजार प्लस, ये आपकी vacancy धीरे धीरे increase की जाएगी। मेरे को पूरा पूरी ख्याल है अब ये आपकी vacancy कभी भी increase की जा सकती है। अभी आपने फॉर्म भर दिया, एग्जाम देने जा रहे हो, उस टाइम vacancy increase का नोटिस आ जाए, ये दोस्तों आप एग्जाम दे के आ गए, फिजिकल आपने क्लियर कर दिया, फिजिकल के बाद दोस्तों जाओगे मेडिकल का टाइम हो, उस टाइम vacancy increase का नोटिस आ जाए, क्योंकि ये सब government of India ministry of home affairs के हाथ में है।
सौ में से कितने परसेंट चांस है कि आपकी vacancy increase हो जाएगी? नब्बे परसेंट चांस है कि ये vacancy increase हो जाएगी। अब एक दो परसेंट का चांस नहीं है vacancy increase होने का। मैं आपको साफ साफ बता दूं, बधे आपका मन में डाउट रह जाए कि vacancy सौरभ भैया increase होगी कि नहीं होगी, नब्बे परसेंट चांस है कि vacancy increase हो जाएगी। पूरा नब्बे परसेंट, मेरे को पूरा नब्बे परसेंट चांस है कि vacancy increase होगी। अब कितने पोस्टों पे होगी, क्या होगी, अब ये भैया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जाने, government of ministry of home affairs जाने, लेकिन vacancy increase होगी। ये notification आया था यार, इस notification के अकॉर्डिंग अप्रॉक्स vacancy एक लाख तीस हजार है, तीन हजार vacancy क्यों दे रहे हो भैया, तीन हजार प्लस vacancy क्यों दे रहे हो और दो तो मिलेगा vacancy यार, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। तो बात बाकी बेस्ट ऑफ लक सभी को, जो भी SSC की बार तैयारी करें, डीमोटिवेट होने की कोई जरूरत नहीं, बाद में vacancy increase होगी, लेकिन उसके लिए आपको अच्छे से पढ़ाई करनी पड़ेगी, अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी। अगर आज मेहनत नहीं करोगे तो भैया कल फिर सिलेक्शन नहीं होगा। तो अब की बार रगड़ के मेहनत करो। Then दोस्तों जो भी बच्चा SSC GD की तैयारी कर रहा है अभी तक भैया अगर आपका syllabus कंप्लीट नहीं है और भैया आप बहुत ज्यादा परेशान हो, तो आप सभी के लिए चक्षु पब्लिकेशन की एक बेस्ट गाइड बुक भी मार्केट में आ चुकी है, जिसमें दोस्तों आपको मिलने वाले 2800 प्लस बहुमूल्य क्वेश्चन, पांच आपको सॉल्व पेपर मिल जाएगा और प्रीवियस ईयर का पूरा क्वेश्चन का पैटर्न इस बुक में डाला हुआ है। तो ये दोस्तों आपके पूरे सिलेक्शन में पूरी पूरी मदद कर देगी और इसी गाइड बुक के साथ इनका दोस्तों एक प्रैक्टिस बुक आ जाता है, दोनों पूरी पूरी सहायता कर देगी। ये दोनों चक्षु पब्लिकेशन बेस्ट आपके दोस्तों गाइड बुक और प्रैक्टिस बुक रहने वाली है। तो इस बुक को दोस्तों आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, ऑफलाइन परचेस कर सकते हो, आपके पूरी पूरी मदद कर देगी। Then दोस्तों मैंने vacancy increase के बारे में बता दिया है। अब आपके मन में एक चीज का डाउट होगा सौरभ भैया हमारे स्टेट में तो vacancy बहुत ज्यादा कम है। देखिए vacancy बढ़ने के बावजूद भी आपके जो स्टेट में vacancy होगी वो ऐसा नहीं है कि अभी 900 vacancy है तो कल वो बढ़ के पचास हजार हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा। अभी 900 है तो जब vacancy increase होगी तो सारी जितनी vacancy होगी सबको सारे स्टेट में बांटा जाएगा। किसी vacancy में 50 बढ़ेगी, किसी में 30 बढ़ेगी, किसी में 40 बढ़ेगी। Vacancy को जनसंख्या के आधार पर सारे स्टेट में बांट दिया जाएगा। तो जब vacancy 30 से लेकर चालीस हजार भी हो जाएगी ना, तभी भी आपके स्टेट में 900 है vacancy, तो हो सकता है वो बढ़ के 1200 हो जाए या 1400 हो जाए, 300 400 और vacancy आपके स्टेट में ऐड कर दिया जाए। फिर भी मेरे भैया कंपटीशन तो आपके यही रहेंगे जो अभी हैं। आप ऐसा मत सोचना कंपटीशन पूरा खत्म हो जाएगा। भैया कंपटीशन कल भी था, कंपटीशन आज भी है और कंपटीशन आज के बाद भी रहेगा। आपके जैसे हजारों वर्ग के बच्चे SSC GD की तैयारी कर रहे हैं, जिसके दम में मेहनत होगा, जिसके भैया कर्म में पूरी ताकत होगी, शिद्दत होगी सिलेक्शन लेने की, उसका सिलेक्शन आपके बार कंफर्म हुआ, किसी का बाप उसका सिलेक्शन नहीं रोक पाएगा। और जिसके मेहनत में शिद्दत नहीं होगी, जो अपने मन से मेहनत नहीं करने को तैयार होगा, जो भैया ऐसा करे कि हाँ, ठीक है ना तैयारी करना तो है, करेंगे करेंगे नहीं करेंगे तो फिर नहीं हो पाएगा मेरे भाई। मन से तैयारी करनी है, ले दे के साठ दिन बचा हुआ है, फोकस करो अपने स्टडी के ऊपर, जान लगा दो या फिर जाए दो की थ्योरी में काम करो, ऐसी पढ़ाई करो, ऐसी पढ़ाई करो कि भैया लगना चाहिए कि आप पढ़ाई करने बैठे हो, ना कि टाइम पास करने बैठे हो। साठ दिन तक जम के मेहनत कर लो मेरे दोस्त, जिंदगी के साठ साल तक ऐश में जियोगे, और साठ दिन तक अगर मौज मस्ती मजाक कर लोगे तो फिर जिंदगी के साठ साल तक भैया रोना पड़ेगा। और एक चीज याद रखना, ये एज, ये समय और ये टाइम एक बार बीत जाएगा ना तो फिर दोबारा लौट के वापस नहीं आएगा। तो vacancy दोस्तों चाहे छब्बीस हजार हो, चाहे vacancy पैंतीस हजार हो, चाहे vacancy चालीस हजार हो, आपको शिद्दत से मेहनत करनी है और एक पोस्ट में अपना नाम कंफर्म करना है कि भैया एक पोस्ट पे तो हमें नौकरी चाहिए। और कुछ यूट्यूबर्स आपको बोल रहे हैं कि सौ नंबर आ रहा है तो वो भैया दो महीना में तीन महीने में नंबर बढ़ नहीं सकता है। मैं आपको चैलेंज दे रहा हूं दोस्तों, ठीक है ना। अगर आप शिद्दत से मेहनत करो ना तो नंबर बढ़ते हैं। अब जिस लोगों ने कभी तैयारी ही नहीं की, खाली यूट्यूब पे ज्ञान दे रहे हैं, तो वो लोग आपको नहीं बता सकते। मैं बताऊं, अगर बच्चा एक महीना में शिद्दत से पढ़ाई करे ना, रोज दो प्रैक्टिस सेट, भैया आठ घंटे की स्टडी, मैथ रीजनिंग जीके जीएस सारा सब्जेक्ट पढ़े, हर दिन आठ घंटे की मेहनत करे सिर्फ एक महीना तक, तो भैया जिसका सौ नंबर आ रहा है ना उसका 140 नंबर भी आ जाएगा, और जिसका 140 आ रहा है ना उसका 150 नंबर भी आ जाएगा। नंबर बढ़ते हैं मेरे दोस्त, बस पढ़ाई चाहिए, बस आपके अंदर लगन चाहिए पढ़ने की, बस शिद्दत चाहिए पढ़ाई करने की, भैया नंबर बढ़ेंगे और सिलेक्शन भी होगा। और चाहे वैकेंसी कितनी भी हो, एक पोस्ट में आपका नाम लिखा हुआ है, आपके सौरभ भाई को आपके ऊपर पूरा विश्वास है, बस इस विश्वास को मत तोड़ना और मेहनत करना, और सिलेक्शन अब की बार आपके कदम चूमेगी। जय हिंद, जय भारत। और सिलेक्शन होगा, वैकेंसी बढ़ेगी मेरे दोस्त, उसके लिए चिंता मत करो। पूरे नब्बे परसेंट चांस है कि vacancy increase होगी और छब्बीस हजार से वैकेंसी बढ़ के पैंतीस या चालीस हजार हो जाएगी बात बाकी, ठीक है। तो टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। और अगर वैकेंसी नहीं भी बढ़ती है फिर भी आपको डिमोटिवेट नहीं होना है। भैया आपके चाहे स्टेट में तीन सौ वैकेंसी निकली हो, चाहे चार सौ, चाहे एक ही वैकेंसी क्यों ना निकली हो, बस अपने लिए मेहनत करनी है। उस एक वैकेंसी पे आपका नाम लिखा है अब की बार, और किसी का बाप आपका नाम मिटा नहीं सकता। बस आप मेहनत करने को तैयार रहो। क्या सही बात बोला ना? तो भैया जितना रगड़ा उतना तगड़ा, जान लगा दो या फिर जाने दो, तो जान लगा के मेहनत करो। अब की बार आप सबके बदले में मुझे वर्दी चाहिए। जय हिंद, जय भारत, बोल भारत माता की जय, वंदे मातरम।